मेरठ से मिल रही बड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। CAA के विरोध में हिंसा का मामला, जिसमें हिंसा भड़काने में PFI और एसडीएफ का हाथ। SDFI के दो पदाधिकारी गिरफ्तार हुए हैं, नूर हसन और मुईद हाशमी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। आपको बता दें, भड़काऊ आपत्तिजनक सामान भी बरामद किए हैं। कॉल रिकॉर्डिंग से इस हिंसा का खुलासा हुआ। ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां पर मेरठ में CAA के विरोध में हिंसा का मामला, हिंसा भड़काने के PFI और SDFI का हाथ शामिल है। SDFI के दो पदाधिकारी जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, नूर हसन और मुईद हाशमी, यही दो शख्स हैं जिन्हें गिरफ्तार किया है। भड़काऊ भाषण, आपत्तिजनक पोस्ट और तमाम चीजें, सामान भी बरामद की हैं। कॉल रिकॉर्डिंग से इस हिंसा का खुलासा हुआ। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ बलराम पांडे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बलराम, ये जो दो शख्स जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार किया है, इनके पास से क्या कुछ चीजें बरामद हुई हैं?
देखिए दीपिका, जब से PFI के जो दो सदस्य गिरफ्तार हुए थे उसके बाद से लगातार पुलिस उनसे इन्वेस्टिगेशन कर रही थी और उसके बाद उनकी निशानदेही पर ही छापेमारी की जा रही थी। और बताया जा रहा है कि उन्हीं की निशानदेही पर ये दो गिरफ्तारियां हुई हैं, जो SDPI के जो दो सदस्य गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें से एक प्रदेश अध्यक्ष नूर हसन है और दूसरा उनका जो सबसे सहयोगी अगर कहा जाए या फिर राइट हैंड कहा जाए जो मुईद हाशमी है, जिसे उन्होंने पुलिस को बताया कि ये मेरा ड्राइवर है, वो भी गिरफ्तार हुआ है। और पुलिस ने इनके कब्जे से जो भड़काऊ कमेंट्स लिखे हुए थे, पंपलेट्स, वो बरामद किए हैं, कुछ सीडियां बरामद की हैं, कुछ पंपलेट्स बरामद किए हैं। और पुलिस का ये कहना है कि ये सोशल मीडिया और फ़ोन के जरिए लोगों को भड़काने का काम कर रहे थे और जो ये पंपलेट्स है कहीं ना कहीं PFI के जो सदस्य हैं उनके साथ मिल करके ये पूरे सौहार्द को बिगाड़ने का प्रयास कर रहे थे और लगातार ये इसमें कार्यरत थे, जिसके तहत इनकी गिरफ्तारी हुई है। और पुलिस का कहना है कि कहीं ना कहीं अब ये धीरे-धीरे सुनिश्चित हो रहा है कि PFI और SDPI के जो सदस्य हैं, यानी social democratic party of India के जो सदस्य हैं, वो PFI के सदस्यों के साथ मिल करके सौहार्द बिगाड़ने का काम कर रहे थे। और यही वजह है कि लगातार जो मेरठ में ये काफ़ी सक्रिय थे, इनकी गिरफ्तारी से पुलिस राहत की सांस ले रही है, क्योंकि कल जुमा है और जुमे की नमाज के बाद फिर इस तरीके का सौहार्द ना बिगड़े, इसको लेकर के ये बड़ा गुड वर्क माना जा रहा है पुलिस का कि कहीं ना कहीं इनकी गिरफ्तारी से जो सौहार्द बिगाड़ने की आशंका जताई जा रही थी उसमें कहीं ना कहीं कमी आएगी और इनकी इन्वेस्टिगेशन में, इनसे पूछताछ में कई और राज खुलने की उम्मीद है पुलिस को। और पुलिस का यह भी कहना है कि अब पुलिस का अगला जो स्टेप है वो ये है कि आखिरकार इनको कहाँ से फंडिंग होती थी, इनकी कार्यप्रणाली कहाँ से चल रही थी और सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिरकार इनके आका कौन है, किन्होंने इस पूरे दंगे की स्क्रिप्ट लिखी थी और कौन इसके पीछे साजिश करता है जो इनको मॉनिटर कर रहा था और जो इनको गाइडलाइन कर रहा था।
अब बिल्कुल बलराम, ऐसे लोगों को, ऐसी एजेंसियों को जो संरक्षण देते हैं, कार्रवाई उनके खिलाफ भी जरूर होनी चाहिए।
तो
बलराम, क्या कल जिस तरीके से कल जुमा है, ऐसे में क्या एहतियातन तौर पर क्या इंटरनेट की सेवाएं भी बंद कर दी जाएंगी मेरठ में?
देखिए दीपिका, फिलहाल जब दंगा हुआ था उसके बाद से तीन से चार दिनों तक जो इंटरनेट सेवाएं हैं वो बाधित रही हैं, लेकिन अभी तो फिलहाल जो इंटरनेट सेवा की अगर बात की जाए तो वो सुचारू रूप से चल रही है। लेकिन पुलिस ने जो चार थाने हैं, खास तौर से दिल्ली गेट और लिसाड़ी गेट थाना क्षेत्र की बात करें या हम ब्रह्मपुरी थाना क्षेत्र की बात करें या फिर हम नौचंदी की बात करें जहाँ पर ये गिरफ्तारी हुई है दोनों आरोपियों की, इन थाना क्षेत्रों को अति संवेदनशील के रूप में एसएसपी जो अजय कुमार साहनी हैं उन्होंने घोषित किया है और यहाँ पर आरएएफ, आरआरएफ और पीएसी और पुलिस के भारी जवान तादाद में यहाँ पर तैनात किए गए हैं। इसके अलावा पुलिस के जो आला अधिकारी हैं वो यहाँ पर पैदल मार्च कर रहे हैं, पेट्रोलिंग बढ़ा दी गई है। और अगर हम खास तौर से बात करें जो इस्लामाबाद चौकी थी जहाँ पर उपद्रवियों ने जिस चौकी को आग के हवाले किया था उस चौकी पर भी मुस्तैदी ज़्यादा कर दी गई है। लेकिन दीपिका, सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरकार ये जो दंगाई हैं ये गलियों से निकलते हैं और फायर करते हैं, पथराव करते हैं और फिर गलियों में घुस जाते हैं। तो पुलिस अब इनको ड्रोन कैमरे के जरिए भी निगरानी कर रही है और उन गलियों को खास तौर से जहां पर इन्होंने, जहां से निकल करके इन्होंने दंगा फैलाया था और फिर गलियों में घुसते थे, उन गलियों में पुलिस की मुस्तैदी अब सुनिश्चित कर दी गई है। और कहीं ना कहीं पुलिस अब पूरी तरीके से हाई अलर्ट मोड पे है और जो आ, कल का दिन है उसको देखते हुए एहतियात बरत रही है और वो ये जान रही है कि अगर इस बार कोई चूक हुई तो कहीं ना कहीं जो सौहार्द है वो बिगड़ने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि जिस तरीके से पुलिस लगातार अगर बात करें तो जो आरोपी हैं, चाहे वो PFI के सदस्य हों या चाहे SDPI के सदस्य हों, उनकी धरपकड़ की जा रही है। तो कहीं ना कहीं ये लोग जो हैं, इनके जो आका हैं वो बौखलाए होंगे और सौहार्द बिगाड़ने की लगातार वो प्रयास कर रहे होंगे।
बिल्कुल बलराम, आप नजर बनाए रखें इस खबर पर, लगातार आप इंफॉर्मेशन जुटाने की कोशिश करें।
तो कहीं ना कहीं।
फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया बलराम इस जानकारी के लिए।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।